दोस्तों, currency, pre-market analysis पे आप सवीर का स्वागत हैं, आज है आपका 20th of December 2023, Wednesday and I am your host आशिश दोलर इंडेक्स अभी है 102.16. 15th December में एक pullback देखा गया था, then Monday को थोरा सा consolidation on the higher end of the 15th December का movement, then कल के दिन में again sell of dollar index. So, यहां पर एक zone बनाया हुआ है, यह जो zone है, इस zone से बाहर जैसे ही निकलेगा, एक momentum देखा जाएगा, that means, possibly on the lower side, जैसे ही नीचे के तरफ यह जो support zone है, उस support zone को breakdown करके नीचे के तरफ जाएगा, dollar index में, फिर next downward move हम expect कर सकेंगे, जो पहले आपको रुकाएगा, 100.8090 रुपे, and then आपका second, जो level होगा, वो होगा, 99.60 से 100.10 तक, so अभी इंतिजा रहेगा, इस zone के नीचे के जो range, lower range है, उसको breakdown करने के लिए, dollar रुपी, dollar रुपी अभी है, आपका 83.09, यह जो आपका, 15th December का जो एक damage था, dollar रुपी में, एक अच्छा का सा selling देखा गया है, उसका 50% retracement हो गया था, आपका मंडे के दिन, कल के दिन में एक indicative candle, जो means neither telling, it's a strong bullish, तो यहां पे एक uncertainty रुपा हुआ है, तो ऐसा प्रतीत होता है, कि आज के दिन में, 83.00 on the lower side, to be prices 82.95 से 83.00 on the lower side, and the higher side में 83.2025, इसके बीच में थोरा सा volatility, जी बीप डॉलर, जी बीप डॉलर अभी है, 1.2722, हमारा जो immediate resistance लेवल था, वो लेवल आपका 1.2730 से 1.2750, उसी जोन में आके काफी टाइम पास कर रहा है, पहले आपका 29th November से, आपका 4th December तक अटेंप्ट किया, इस resistance zone को तोरने के लिए, then थोरा सा retracement, again आपका 14th and 15th December को को पोशिश किया, फिल हो, अभी फिर third turn, it is trying to break above the resistance zone, and there are higher possibilities, यह resistance zone को तोरके उपर के तरफ जाने के लिए, आज या कल में, फिर कोशिश करेगा, and successful हो जाना चाहिए, कब होगा, यहा पे एक ट्विजर, टॉप बना हुआ है, 14th December and 15th December, जैसे ही इस हाई की उपर सस्तेन कर जाएगा, आवार्ली बिसिसमें, then GBP dollar will start moving higher, GBP INR 105.70, अभी यहाँ पे एक जो रिजिस्टेंस जोन है, आपका 106.20 से आपका बिसिकेली 107.20 का पुरा कपर है, रिजिस्टेंसी रिजिस्टेंस है, सो यहाँ पे थोरा सा, साइवाज, साइवाज नहीं बोलेंगे, मिसे चॉपी बहीविर, हम एक्षप कर सकते हैं बिट्वें 106.60 से 107.20 on the higher side, and on the lower side of 104.00 से 104.50 के बिच में, नेक्ष्ट, EUR, DOLLAR, EUR, DOLLAR, similarly, same way पे यह जो इस रिजिस्टेंस को तोर चुका था, 1.093040 का, लेकिन अभी यह जो 29th November को एक हाई बनाया है, उसको तोरने के लिए प्रयास करता है, जैसे ही अपका 1.1020 के ओपर से स्टेंट कर जायेगा, आवारली बिसिस्पे, then we can expect an upward thrust on the higher side, उपर के तरह जाने के लिए एक यारी प्रयास कर से, EUR, INR, similarly, आपका यह जो रिजिस्टेंस है, 91.80 on the higher side, इसको धोड़ना पड़ेगा, then यह 192.4050 का next level of resistance मिलेगा, whereas नीचे के तरफ यह 89.5060 के सब्सक्राइगा, to be precise, 91.80 से 92.00 on the higher side, and 89.5070 के बीच में यह चौपी पी ही रियर करेगा, देखने वाला बात क्या है, आप देखोगी, GBP डॉलर उपर के तरफ जाने के लिए तयार है, यूरो डॉलर कोशिश कर रहा है, उपर के तरफ जाने के लिए, अभी फिर, market is, means, thinking about कि फिर दुपारा एक stress ना आ जाए, जैसे ही आपका, इसमें stress आएगा, तो GBP आना रहे नहीं रहे नहीं, एक stress आ से लिए, अभी क्या ये stress आने से भी, 82.75 से 82.95 का ये लेवल है, डॉलर येन, 143.78, ये कल के दिन में हाई जो मारा था, 144.95, उस लेवल पे, प्राइस गोट रिजेक्टेट, एन फिर दुबारा नीचे आच उता है, यहां पर थोरा सा अभी एक, जैसे ये स्विंग लोग को तोरेगा, और अवरली बेसे पे सस्टेन कर जाएगा, तो एक डाउनवर्ड प्रेशर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, विच मैं टीक डॉलर ये टॉर्स, 137.70 से 138.50, एन आयन, एन आयन पे, ये लेवल पे, आपका कांसा, 59.10 से 59.708, सब्सक्राइब कर सकते हैं, यहां पर आने के बाद, कैसे प्राइस से बीएफ करते हैं, वो आमें देखना परे रहे हैं, डॉलर केंदी, डॉलर केंदी कल के दिन ये जो सपोर्ट लेवले सो तोरके नीचे के तरफ चला देखना है, अभी जो आपका एक ट्रेंड लाइन सपोर्ट है, इस ट्रेंड लाइन सपोर्ट के नजदेख आ चुका है, अभी हमें, आज कल पर सो, याने वेंजडे, पर सेलिन प्रशर हम एकस्पेक ट्रेंड रस अगरेंड ऑसी डॉलर हमारा जो शेकंड टर्गेट 0.6780.680 उर्प चाह रहा है, कल के दिन ये 0.6775 हई मारा है, मिनस अल्मोस्त 5 पेश के लिए ये तर्केट अभी इस लेवल आपका कांसा, 1.6780 से 6800 और तो यूज़ चालिश प्रिप का एक रिजिस्टेंस जोन अम एक्सपेक्ट कर रहे है इस बार कि प्राइप के पार्ट का इस तरह रहा है यह यहां पर आने के बाद प्राइस अक्षिन को में देखना पड़ेगा यह सपोर्ट लेवल पर दुबारा फाइट कर रहे हैं कि क्या यह फिर दुबारा नीचे के तरफ नहीं अभी हमें देखना है क्या यह इस सपोर्ट जून को ब्रेकडाउन करते हैं क्योंकि यह पहले आपका 21st November को फिर 30th and 4th December तो कोशिश किया था वहीं हुआ वापस जाने के बाद फिर एगें यहां पर ट्राइग करना है ऐसा लग रहा है कि इसको तोर के नीचे के तरफ आएगा इस सपोर्ट लेवल को सी एनेच तोर के नीचे के तरफ आएगा तो रूप के तरफ बढ़ सकते हैं अगर आप लोग मेरा ब्रेंट कूट फ्यूचर के स्पेशल अनालेसिस देखोगे जो हमने मंडी को रिलीज किया था जहां पर हमने फर्स टर्गेट मैट बोलके बोला था एन सेकंड टार्गेट हमारा 84 के तरफ है जिसके लिए दो हर्डिल से एक हर्डिल से आपका 79 79.30 एंड यह ट्रेंट लाइन रिजिस्टेंस देखोगे तोरके ऊपर चला गया है अभी यह ट्रेंड लाइन रिजिस्टेंस के तोरने का इद्धिज एक बढ़ा गर स्ट्रेंड रिजिस्टेंस को तोरके ऊपर के तरफ चला जाते है देन हमारा जो टार्गेट है 84 वो आने के लिए हायर पर बिलिटीज बन जाए यूएस टैनियर ट्रेजरी आपका 3.91 यहां पे एक लोर बेस बना रहा है यह बेस को नीचे के तरफ जैसे तोरेगा फिप ए पीसी डेटा के लिए इंतेजार है तो फ्राइडे को आने वाला है यूएस का यह एक बार पीसी डेटा आ जाएगा उसके बाद क्या यह सपोर्ट ले रहा है डॉलर इंडेक्स यह नीचे के तरफ तोर रहा है वह हमें देखना पड़े के जी बेपी डॉलर भी यह ब्रेक ध्रट देखना दलर इंडेक्स यह लै ब्रेक्टवै ओ लॉलर इंडेक्स प्राइट यह लिए खड़े अच यह लेसे रहे इंडेक्सया review McL gram ध्रट अच यह यहां पर भी इस रेंज के नीचे जाना चाहिए बट यह जो आपका इन बार है डेट इसका जो लो है इसको जब तक नहीं तोड़ता है तो नीचे के तरफ एक बार तो एक शार्प डाउन गोग हम यहां पर एक्सपेक्ट कर से लिए इन बार का लोकेशन की सपोर्ट लेवल के साथ को इंसाइट करता है फ्राइड के दिन अफ यसी जो सब्सक्राइब करते हैं यह बिचे के तरफ ब्रेक्डान करते है या सपोर्ट लेगके उपर के तरफ जाने से वी से लप्तिष में अगरेक्ट दिन से करेंशी प्री मर्केट अनलीस अभी विक्ट अच्छ लगा लागा है इस राप्ट comment and share thank you and have a great day bye-bye